Janmashtami भगवान कृष्ण के जन्मोत्सव के रूप में मनाया जाता है। Bhadrapada Krishna पक्ष की अष्टमी तिथि में Rohini Nakshatra में Kanha ji का जन्म हुआ था। Kanha ji को कई सारे रूप और कई नामों से जानते हैं, जैसे Shyam, Mohan, Laddu Gopal, Bansidhar, Kanha इत्यादि। लेकिन janmashtami के पावन अवसर पर लोग Laddu Gopal की पूजा करते हैं। Janmashtami पर उनके इस रूप की पूजा की जाती है और उनके पसंदीदा वस्तुओं का भोग लगाया जाता है। लेकिन क्या कभी आपने सोचा है, Kanha ji को तो मक्खन और दही पसंद है, लेकिन फिर उन्हें Laddu Gopal क्यों कहा जाता है? भगवान कृष्ण के Laddu Gopal कहलाने के पीछे क्या रहस्य छुपा है? तो चलिए जानते हैं कौन सी है यह रोचक कथा। भगवान श्री कृष्ण के परम भक्त कुंभन दास जी ब्रज में रहते थे। उनके पास श्री कृष्ण की बांसुरी बजाते हुए एक विग्रह था। वह कृष्ण की भक्ति में लीन रहते थे और श्री कृष्ण की भक्ति में कोई व्यवधान ना आए, इसलिए शहर से बाहर नहीं जाते थे। उन्हें एक बार vrindavan से भगवत कथा का निमंत्रण आया। उन्होंने पहले तो मना कर दिया, क्योंकि वे नहीं चाहते थे कि उनकी सेवा में कोई विघ्न आए, लेकिन भक्तों के ज्यादा जोर देने पर वह मान गए। उन्होंने सोचा कि भगवान की सेवा की सारी तैयारी करके जाऊंगा और प्रतिदिन वापस आ जाएंगे। इस प्रकार उनकी सेवा का नियम भी बना रहेगा। उनके पुत्र का नाम रघुनंदन था। कुंभन दास जी ने पुत्र को समझा दिया कि मैंने भोग तैयार कर दिया है, तुम समय पर ठाकुर जी को भोग लगा देना। कुछ समय बाद रघुनंदन ने थाली में भोग ठाकुर जी के सम्मुख रख दिया और ठाकुर जी को भोग लगाने के लिए कहा। उनके मन में था कि ठाकुर जी स्वयं आकर वैसे भोग ग्रहण करेंगे जैसे हम भोजन करते हैं। लेकिन जब उन्होंने भोग वैसा का वैसा पड़ा देखा तो वह उदास हो गए। रघुनंदन ने ठाकुर जी को पूरी श्रद्धा से पुकारा, ठाकुर जी भोग ग्रहण करो। रघुनंदन की सच्ची भक्ति से प्रसन्न होकर ठाकुर जी ने बालक रूप धारण कर भोग ग्रहण किया। रघुनंदन जी बहुत खुश हुए। कुंभन दास जी ने वापिस आकर पूछा, भगवान को भोग लगा दिया था? रघुनंदन ने कहा, हाँ लगा दिया था। कुंभन दास जी ने जब प्रसाद मांगा तो रघुनंदन जी कहने लगे कि ठाकुर जी ने सारा भोजन ग्रहण कर लिया। कुंभन दास जी ने सोचा कि पुत्र को भूख लगी होगी, इसलिए उसने सारा भोजन खा लिया होगा। अब यह रोज का नियम बन गया। कुंभन दास जी भोग की थाली बनाते और पुत्र को कहते कि भोग लगा देना, और जब भी वह पुत्र से प्रसाद मांगते तो वह रोज एक ही बात कहता कि ठाकुर जी ने सारा भोजन ग्रहण कर लिया। कुंभन दास जी सोचने लगे कि उनका पुत्र एक ही बात रोज क्यों बोलता है।
ठाकुर जी ने सारा भोजन ग्रहण कर लिया। अगर वह झूठ बोल रहा है तो इसके पीछे क्या कारण हो सकता है? एक दिन उन्होंने भोग तैयार कर रघुनंदन को बोला, भोग लगा दो। और वह स्वयं छिपकर देखने लगे। रघुनंदन ने रोज की तरह भगवान कृष्ण को पुकारा तो वे बालक रूप में प्रकट होकर आए और लड्डू खाने लगे। यह देखकर कुंभन दास जी दौड़े हुए आए और प्रभु के चरणों में गिरकर विनती करने लगे। उस समय श्री कृष्ण के हाथ में एक लड्डू और दूसरे हाथ वाला लड्डू मुख की ओर जाने को ही था कि वे एकदम मूर्ति हो गए। उसके बाद से ही उनके इस रूप की पूजा की जाती है और वे Laddu Gopal कहलाए जाने लगे। Laddu Gopal की सेवा वैसे ही की जाती है जैसे मां बच्चे की सुबह से लेकर रात तक करती है। माना जाता है कि Laddu Gopal की पूजा करने से परेशानियों से छुटकारा मिलता है। आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें अवश्य बताएं। साथ ही इस आर्टिकल के बारे में आपकी क्या राय है ये भी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे शेयर करें और ऐसे ही और इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।